हेलो दोस्तों मेरा नाम है प्राणा होजा और आज का जो वीडियो बना हूँ वो सक्षम कुमार ने हमें कमेंट किया था उनका कमेंट ये था कि सर डिस्काइज अनेंप्लोईमेंट और अनेंप्लोईमेंट दोनों एक चीज होती है क्या तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि उन्हों ने यहाँ पर यह comment किया था Sir what is the difference between disguise unemployment and under employment तो ऐसा है सक्षम कि disguise unemployment क्या हो जाता है disguise unemployment हो जाता है जहाँ पर मुझे लगता है कि मैं काम कर रहा हूँ लेकिन अगर मुझे निकाल दिया तो कोई income में या तो घर की income में या production में कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला मतलब मैं एक extra बंदा हूँ जो कुछ खास काम नहीं करता लेकिन लोगों को लगता है कि मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ जैसे फॉर एक्जामबल के भई हमारी मान लो के भई साड़ीों की दुकान है मैं भी साड़ी बेच रहा हूँ मैडम भी बेच रहे मैं लड़का भी बेच रहा है तो कस्टमर तो उतने ही आने वाले उनको जितना लेना है उतना ही लेंगे अगर मैं कहीं और जाके कोचिंग क्लास करता हूँ तो भी साड़ीों से इंकम हमारी उतनी ही रहने वाली है तो लगता है कि मैं एम्प्लोईड हूँ लेकिन निकाल देंगे तो कोई फरक नहीं पड़ेगा ऐसे अनेम्प्लोईमेंट को डिस्गाईज अनेम्प्लोईमेंट कहते हैं जबकि अन्डर एम्प्लोईमेंट पर तो मैं खुद कहीं जा रहा हूँ जॉब करने और वहाँ पर जो जॉब मिली है मुझे मेरे स्कील के हिसाब से नहीं मिली है मैंने एम्बीय किया या सी ये किया है और एकाउंटन की जॉब ले रहा हूँ मुझे पगार मेरी स जादा कमा सकता हूं लेकिन या अभी पैसे कम अभी या जॉब ही नहीं है या तो मार्केट भी नहीं है तो मैं अंडर एम्प्लोईमेंट हूँ डिसकाइज अने इंप्लोईमेंट में अगर मुझे निकाल दिया तो मेरी फैमिली इंकम को कोई जीतना नहीं फरक पड़ेग अगर नहीं हुए तो मैं ऐसे वीडियो ले गया हूंगा जो अनेडिटर होंगे बनाने में भी टाइम नहीं लगता है तो अगर आपको कुछ ऐसा है तो आप कॉमेंट कीजिए बंदा उस पर भी वीडियो भी नाएगा आई वीश यू ओल दे बेस वर एक्जम गड़ ब्लेस यू और जाइहिन